नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का education key86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। बिहार की नौकरियों को लेकर एक बड़ा अपडेट। जी, यहाँ पे हर एक डिपार्टमेंट से कुछ कुछ अपडेट दिए गए हैं जो कि मैं आप तक शेयर कर रहा हूँ इस वीडियो के माध्यम से। वीडियो को अंत तक देखिएगा, सारी जानकारी एक एक करके। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों कि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा यार, आप लोगों के लिए ऐसे वैकेंसीज के अपडेट लगातार दे रहा हूँ। तो बिहार की नौकरियों के बारे में बात करेंगे। बिहार तकनीकी सेवा आयोग की बम्पर वैकेंसी को लेकर जो अपडेट आ रहे हैं, देखिए ये जो अपडेट आए हैं ये 3186 जो डॉक्टर्स की नियुक्ति है उनको योगदान करना है। कब योगदान करना है तो आपको डेट मेंशन किया गया है, नीचे देख सकते हैं। और ये इसका health B I S dot N I C dot in के वेबसाइट पर भी जाके चेक कर सकते हैं वो लोग जो डॉक्टर हैं। यहाँ पे 16 सितंबर तक आपको योगदान कर देना है। जो लोग योगदान नहीं करेगा, है ना, जो लोग योगदान नहीं करेगा उनकी उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी। फिर उसके बाद यहाँ पे उनको इसके लिए दोबारा चांस नहीं मिलने जा रहा है। ये बातें वहाँ पे नोटिस में दी गई है, आप पढ़ सकते हैं जाके इस Official वेबसाइट से जाके। तो ये एक अपडेट है, लेकिन इसके साथ साथ 4000 पदों की वैकेंसी का बात और किया गया है। तो ये भी वैकेंसी बहुत ही जल्द BTSC का Official वेबसाइट पे मेंशन किया जाएगा, ठीक है। तो जो भी जब भी आएगा मैं आप तक शेयर करूंगा इन सभी चीज़ों को लेकर। अच्छा, यहाँ पे दोस्तों एक और बात कही गई है, देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण विभाग को लेकर। आपको एक चीज़ क्लियर कर देना चाहते हैं कि आज से एक साल पहले एक फॉर्म भरा गया था जी PHED डिपार्टमेंट को लेकर, ये पब्लिक हेल्थ इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट, जी हाँ, जूनियर इंजीनियर के पदों की वैकेंसी आई थी 288 पदों की, याद है आपको, जिसमें कि सनी लियोनी का किसी ने फॉर्म भर दिया था। एक वीडियो भी मैंने बनाया था इसके ऊपर। सनी लियोनी का ये फॉर्म भर के ये बहुत ही ज़्यादा वायरल हो गया था, न्यूज़ भी बहुत ज़्यादा वायरल हुआ था, आप सर्च कर सकते हैं गूगल पे इसके बारे में। तो ये जो वैकेंसी है इसको लेकर एक अपडेट दिया गया है। क्या अपडेट दिया गया है तो ये आज के न्यूज़पेपर हिंदुस्तान में जब जाएंगे आप तो एक कटिंग दिखेगा आपको लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण अभिभाग को लेकर। तो मैंने सोचा कि भाई अपडेट करना जरूरी है क्योंकि बहुत सारे छात्रों ने कल फॉर्म उस समय भरा था, पिछले मतलब 2019 में फरवरी में ही फॉर्म आया हुआ था। तो आपको बता दें कि जो इसकी उम्र सीमा है वो अब 18 से लेकर 18 से लेकर 37 साल कर दिया गया है जनरल के लिए। ओबीसी में 3 साल और एससी एसटी में 5 साल एक्सटेंड करेगा, 10 साल पीएच कोटे छात्रों को मिलेगा। तो ये एक अपडेट है यहाँ से दोस्तों इस विभाग को लेकर, ठीक है। तो आप लोग भी इसके Official वेबसाइट पे जाके इसको चेक कर सकते हैं। ये सिविल इंजीनियर डिप्लोमा वाले छात्रों के लिए आवेदन यहाँ पे मांगे गए थे, जिसका अपडेट मैंने आपको यहाँ पे दिया था। आप आप उस वीडियो का मैंने लिंक भी दे रखा है नीचे डिस्क्रिप्शन में, उसको भी जाके आप चेक कर सकते हैं, वीडियो देख सकते हैं। लेकिन अभी Official वेबसाइट का सर्वर डाउन है, ओपन हो नहीं रहा है, फिर भी जो न्यूज़ आया था मैंने आपको यहाँ से अपडेट किया। अब चलते हैं यहाँ पे कुछ नए अपडेट पे, जी वेबसाइट्स पे चलते हैं। वेबसाइट पे सबसे पहले अगर हम बात करें BPSC की न्यूज़ के बारे में, तो देखिए BPSC का दो न्यूज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
एक तो चौंसठवीं BPSC है आपका, उसका डेट मेंशन कर दिया गया है, और दूसरा कि पैंसठवीं मेंस जो है, ठीक, पैंसठवीं का मेंस जो है वो डेट एक्सटेंड कर दिया गया है। अब ये कब एक्सटेंड किया गया है ये आपको बताऊंगा इसमें। और कोरिएंडम एक जारी किया गया दोस्तों, अभी जो असिस्टेंट प्रोफेसर इलेक्ट्रिकल इंजीनियर का वैकेंसी निकाला गया था उसके भी डेट एक्सटेंड किए गए हैं आवेदन करने के, क्योंकि इसका जो आवेदन करने का डेट था जुलाई में था, इसको एक्सटेंड कर दिया गया है। अब इसको कर दिया गया है जी अक्टूबर तक। तो चलिए तीनों के बारे में एक एक करके बताते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे कौन सा अपडेट आ रहा है, तो ये देखिए, बिहार लोक सेवा आयोग की तरफ से ये जो ग्यारह दो हज़ार बीस का इंजीनियर वाला पोस्ट है, बी बी टेक मांगा गया था डिग्री आपसे, पीएचडी जो छात्र किए हैं वही आवेदन करेंगे यहाँ पे भाई। इसके लिए आपसे ना फॉर्म भरने को डेट रखा गया था तेरह जुलाई से तीस जुलाई तक, इसको विस्तारित किया गया है चौदह सितंबर से इक्कीस सितंबर के बीच में। फॉर्म भरने का जो शुल्क है पच्चीस सितंबर तक भर देना है। ऑनलाइन भरने का अंतिम तिथि एक अक्टूबर कर दिया गया है। फाइनली सात अक्टूबर तक अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को पोस्ट भी कर देना है बिहार लोक सेवा आयोग के वेबसाइट तक। तो ये एक अपडेट था दोस्तों, यहाँ से इंजीनियरिंग के छात्रों के लिए बोला गया था। चलिए अब मैं चलता हूँ दोस्तों यहाँ पे एक और अपडेट पे। ये देखिएगा, ये अपडेट है बिहार लोक सेवा आयोग का ही। दूसरा अपडेट है चौंसठवीं BPSC इंटरव्यू को लेकर। जी हाँ, चौंसठवीं BPSC का इंटरव्यू जो है संभावित डेट दे दिया गया है फाइनली एक दिसंबर 2020 को। कितना बड़ा अपडेट है वो छात्रों के लिए सबसे ज़्यादा, जी चूँकि चौंसठवीं का यहाँ पे क्या करेंगे, इंटरव्यू इस पर देंगे और यहाँ पे बनेंगे BPSC के पदाधिकारी। जी दोस्तों, तो यहाँ से एक अपडेट आ रही है, बहुत अच्छी खुशखबरी है आप लोगों के लिए। एक दिसंबर डेट मेंशन कर दिया गया है चौंसठवीं के इंटरव्यू को लेकर। अच्छा, पैंसठवीं एग्जाम को लेकर भी एक अपडेट आया है जी, तेरह अक्टूबर से लेकर सोलह अक्टूबर के बीच में इसका डेट मेंशन किया गया था। अब ये जो डेट है तीनों, ये तीनों डेट है क्या, सोलह अक्टूबर तक का। तो सोलह अक्टूबर को अब डेट एक्सटेंड करके सोलह अक्टूबर से लेकर बीस अक्टूबर तक कर दिया गया है इसका डेट, ठीक। पैंसठवीं मेंस को लेकर पैंसठवीं BPSC मेंस का एग्जाम अब सोलह अक्टूबर से बीस अक्टूबर तक होगा। फिर से मैं बार बार बोल रहा हूँ, ध्यान से सुन लीजिएगा। ये नोटिफिकेशन आपको इसके वेबसाइट पे मिल जाएगा, या तो सारा जो यहाँ पे नोटिफिकेशन है ये मैं आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। तो ये BPSC से यहाँ पे सब कुछ खत्म होता है। तो चलिए अब चलते हैं यहाँ पर बिहार कर्मचारी चयन आयोग यानी कि bihar ssc का Official वेबसाइट पे। यहाँ पे एक लेटर दिया गया है दोस्तों, ये ड्राइवर के पोस्ट के लिए निकाला गया था वैकेंसी। एडवर्टाइजमेंट संख्या देख सकते हैं यहाँ पे आप जी, एक तीन जीरो एक जीरो एक एक छः का है। अब इसको आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा यहाँ पे क्लिक करके। अब यहाँ से डाउनलोड करने के बाद आपको देखिएगा जी, ग्यारह सितंबर 2020 यहाँ पे अपडेट हैं। और मैट्रिक की जो भी प्रमाण पत्र हैं उससे लेकर आपके एक्सपीरियंस तक के जो भी अपडेट मांगे गए हैं उनका प्रमाण पत्र लेकर जाना होगा इंटरव्यू देने। इंटरव्यू आपका 14 सितंबर से 25 सितंबर के बीच है। कहाँ पर? तो बीएमपी 10 पटना, ये भी आप ध्यान रखेंगे। आपका वहाँ पे ड्राइविंग चेक होगा, यहाँ ड्राइविंग ड्राइव करके आपको दिखलाना होगा कि आप चला पाते हैं कि नहीं। उसके साथ साथ आप अपने सारे प्रमाण पत्र भी ले जाएंगे जो कि बिहार के कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा लिखित परीक्षा हेतु मांगे गए थे। वो अच्छा, लिखित परीक्षा में जो आपका एडमिट कार्ड था वो जरूर लेके जाइएगा, ताकि उनको पता लग जाए कि आप ही का एग्जाम था, आप ही ने यहाँ पे दिया था एग्जाम। ठीक, तो ये एक अपडेट है दोस्तों ड्राइवर के पोस्ट को लेकर bihar ssc की तरफ से। ओके, अब चलते हैं दोस्तों यहाँ पे एक और अपडेट। ओके, यहाँ से चला गया है। देखिए ये अपडेट आ रहा है Bihar Vidhansabha Parishad को लेकर, जिसकी स्लॉट बुकिंग का जो डेट है वो मेंशन कर दिया गया दोस्तों। ठीक है, तो सात दो हज़ार उन्नीस और आठ दो हज़ार उन्नीस यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई थी कार्यालय परिचारी की, कार्यालय परिचारी, रात्रि प्रहरी, फरास, दरबान, सफाई कर्मी और माली के पदों के लिए। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे मेंशन किया गया है जो डेट इसके लिए, ये इस डेट में ग्यारह सितंबर से तीस सितंबर तक स्लॉट बुकिंग करना है, यानी कि कब आपका इंटरव्यू लिया जाए ये आपको डिसाइड करना है। तो आपको डिसाइड करना है यहाँ पे सबसे पहले तो इसका रजिस्ट्रेशन आईडी और इसका पासवर्ड यहाँ पे मेंशन आपको बुकिंग करते समय ध्यान रखना होगा। अपना खो गया है तो ईमेल आईडी चेक कीजिए, वहाँ पे ज़रूर होगा, फॉर्म भरते समय वहीं पे सब भेजा गया था। ओके, सफाई कर्मी को यहाँ पे डेट ऑफ इंटरव्यू दिया गया है पाँच अक्टूबर से नौ अक्टूबर के बीच में, तो इसी बीच में अपना वो डेट भी मेंशन करेंगे। कार्यालय परिचारी फराज के लिए बारह अक्टूबर से जी सोलह अक्टूबर के बीच में अपना स्लॉट बुकिंग करेंगे। माली का पोस्ट है आठ नवंबर से बारह नवंबर तक का जी, उसी के बीच में अपना स्लॉट बुकिंग करेंगे, इंटरव्यू डेट करेंगे। दरबान के लिए भी तेईस नवंबर से अट्ठाईस नवंबर तक का डेट रखा गया है, इसको भी आप लोग यहाँ पे मेंशन करेंगे, इसी बीच में अपना डेट रखिएगा दरबान वाले। रात्रि प्रहरी यानी कि जो गार्ड हैं वो आपको सात दिसंबर से बारह दिसंबर के बीच में इनका इंटरव्यू होगा। तो ये स्लॉट बांट दिए गए हैं इंटरव्यू डेट अलग अलग, और आपको इसी बीच में जिस जिस पोस्ट के लिए आवेदन किए थे उस पोस्ट के लिए एक उसी उसी डेट में आपको मेंशन करना है इंटरव्यू का अपना डेट, ठीक है, स्लॉट बुकिंग करते समय। और सात दो हज़ार उन्नीस यानी कि कार्यालय परिचारी का दोस्तों इक्कीस दिसंबर से उनतीस जनवरी तक ये चलेगा। तो ये दोस्तों यहाँ पे स्लॉट बुकिंग इस बीच में कर सकते हैं, सो जिसका एडवर्टाइजमेंट संख्या सात दो हज़ार उन्नीस का है। तो ये स्लॉट बुकिंग करने का जो लिंक है आपको मेंशन किया गया है वेबसाइट पे भी, आप जाके चेक कर सकते हैं। ये इसका वेबसाइट का लिंक है, सारा वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, जो रिलेटेड वीडियो है उसका भी मैंने वीडियो दे रखा है यहाँ पे नीचे रिलेटेड करके, तो आप वहाँ से भी क्लिक करके सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं। तो ये एक अपडेट था दोस्तों यहाँ से।
मैंने आपको वो सारे डिटेल बता दिए जो कि आपको यहाँ से बताने थे। ये सारा अपडेट यहाँ से आपको दे दिया गया है। जी हाँ, बिहार तकनीकी सेवा आयोग, बिहार लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण विभाग, बिहार लोक सेवा आयोग, बिहार कर्मचारी चयन आयोग और एक बिहार विधानसभा परिषद सचिवालय का ये सारा अपडेट था लेटेस्ट जो कि मैंने आप तक शेयर किए हैं। वीडियो आपको पसंद आया हो तो एक लाइक और शेयर कीजिएगा और ऐसे ही पल पल की अपडेट के लिए आप हमारे साथ, जी हाँ दोस्तों, बने रहिएगा हमारे YouTube channel education key86 पे। धन्यवाद, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना और अपने परिवार का।